एक अनोखी कहानी। बहुत समय पहले की बात है, शोभा नाम की एक लड़की किसी की बहू थी, जो अपने सास को बहुत सेवा किया करती थी। लेकिन सास हमेशा अपनी बेटी को ज़्यादा तरजीह दिया करती थी। शोभा भी कभी शिकायत नहीं करती और वो हर दिन उठती, दिन भर काम करती और अपनी सासू माँ की सेवा करती थी। एक दिन की बात है, जब उसकी सास को एहसास हुआ कि मुझे मेरे बच्चों से ज़्यादा मेरी बहू सेवा और इज्जत करती है। वह मन ही मन सोचने लगी, मैं अब क्या ऐसा करूँ जिससे मैं अपनी बहू को खुश कर सकूँ, क्योंकि मैंने तो उसे बहुत दुख दिया है। इस प्रयास में लग गई। समय बीतता गया। कुछ समय बाद शोभा ने एक बच्चे को जन्म दिया, जिसका नाम रवि रखा गया। शोभा और उसकी सास भी बहुत खुश थी और जब उसकी सास ने शोभा को गले लगाकर कहा, बेटी मुझे माफ़ कर दो, मैंने जो कुछ भी तुम्हारे ऊपर अत्याचार किया है, मैंने हमेशा अपनी बेटी को ज़्यादा तरजीह दी है तुम्हारे ऊपर, जिसने मुझे कभी भी प्यार नहीं किया, ना ही सेवा की। तुम मेरी बहू नहीं बेटी हो। और वो दोनों सदा सदा के लिए खुशहाल ज़िंदगी जीने लगे। मोरल, कोई इंसान चाहे कितना भी बुरा हो, वक्त आने पर सच का पता चल ही जाता है, जिसके लिए हमें धैर्य से काम लेना चाहिए। अपनी सास को बहुत सारी बहू अपनी सास को परेशान करती होगी और न जाने कितनी सास होगी जो अपनी बहू को परेशान करती होगी। अगर हम धैर्य से काम लें तो सबका आसानी होगा।